इतने सॉफ्ट और इतनी टेस्टी lauki ke kofte बनेंगे मेरे इस खास तरीके से। तो इस वीडियो में स्टार्टिंग से एंड तक बने रहिएगा। सुपर टेस्टी, सुपर हेल्दी lauki ke kofte बहुत ही लाजवाब होते हैं। लौकी की सब्जी बनाइए, बच्चे भी नहीं पहचान पाएँगे और मांग मांग कर खाएँगे कि ये है क्या। बहुत बच्चे लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप lauki ke kofte बनाइए जो हेल्दी होने के साथ साथ बच्चों को भी पसंद आएगा। तो चलिए बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel cook with Bala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं lauki ke kofte. इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो ये है एक लौकी मैंने लिया है यहाँ पर, इसे छील कर दो टुकड़ों में काट लिया है, इसे धो भी लिया है और इसे कद्दूकस कर लेंगे। बहुत मोटे नहीं, पतले वाले से कद्दूकस करेंगे। तो इस दोनों कद्दू को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे कद-, कद्दूकस कर लिए हैं दोनों कद्दू को। अब इसका जो पानी है, कद्दू में तो बहुत पानी होता है, तो इसको हम लोग निचोड़ लेंगे थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से। तो इसका पानी ज़रूर निचा निचोड़ेंगे, नहीं तो जब इसमें बेसन नहीं निचोड़ने पर बेसन डालेंगे तो बहुत सारा बेसन इसमें पड़ेगा, तो और अच्छा कोफ्ता नहीं बनेगा एकदम परफेक्ट। तो इस तरह से हम लोग सारा पानी निचोड़ लेंगे कद्दू का, इस तरह से करके सारा पानी निचोड़ लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इसमें एक टुकड़ा अदरक और चार पांच लहसुन का कली को कूट कर डाल देंगे। और इसमें आधा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। अजवाइन डालने से इसका खुशबू बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम लोग पहले चार चम्मच भर भर के बेसन डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि कद्दू में अभी भी पानी है निचोड़ने के बाद भी। तो इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और जब लगेगा कि गोल गोला नहीं बन रहा है तो इसमें दो चम्मच और बेसन डाल देंगे।
तो एक साथ बेसन इसमें नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे आवश्यकता अनुसार। तो इसमें मैंने दो चम्मच और बेसन डाला। अब ये देखिए, ये एकदम परफेक्ट बन गया है। अब ये अच्छा से कोफ्ता इसका बन जाएगा और तेल में जाने पर फटेगा भी नहीं। अब इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। तो नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही इसमें नमक डालेंगे। और नमक एकदम बनाते समय डालेंगे, नहीं तो फिर से पानी छोड़ने लगेगा कद्दू। अब इसे इस तरह से गोल गोल करके, चाहे आप कोई भी आकार दें, छोटा छोटा इस लोइया बना बना कर इसको रख लेंगे ताकि फ्राई करने में आसानी हो। तो इधर तेल गरम हो रहा है और इसी तरह से सभी को बनाकर रख लेंगे। और जब तेल गरम हो जाएगा तो तेल में इसे डालकर फ्राई करेंगे। तो जितना तेल है उतना ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ये टूट भी सकता है। तो एक एक करके इसमें डालेंगे। कद्दू के कोफ्ते को डालकर तेल बहुत ज़्यादा गरम लगेगा तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे पलट लेंगे। अब इसे लो फ्लेम पर थोड़ा देर फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए, जो बेसन डाले हैं वो भी पक जाए। तो ये देखिए कितना अच्छा से पक गया है। अब निकालने के थोड़ा देर पहले गैस को फिर से हाई फ्लेम पर कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और अंदर तक ये पक गया है। अब बचे हुए को भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। और डाल इसे भी पलट अलट पलट कर फ्राई कर लेंगे और इसे भी निकाल लेंगे। अब ये तेल तो बहुत ज़्यादा है तो इसे कटोरी में निकाल लेंगे तेल को। बचे हुए तेल में पाँच लौंग, दो छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी, आधा चम्मच जीरा और एक तेज़पत्ता को डाल देंगे तेल में। और जब जीरा तड़कने लगेगा तो इसमें एक प्याज को इसे पीस, दरदरा पीस लिए हैं, एक प्याज है ये, और इसे इसमें तेल में डाल देंगे।
बहुत ज़्यादा पतला मोटा ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे प्याज को। बस दरदरा सा पीस लेंगे मिक्सी में, जैसे मैं पीसी हूँ उस तरह से, और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। और प्याज भूनते समय ही इसमें टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे, ताकि जो भी खरा प्याज है वो भी गल जाए, पक जाए। अब इसका चलिए टमाटर को पीस लेते हैं। ये एक टमाटर है जिसे छोटा छोटा टुकड़ों में काट लिए हैं, और ये लहसुन है, सात आठ लहसुन का कली है, और एक टुकड़ा अदरक डालकर इसे पीस लेंगे। और ये देखिए प्याज भी तेल छोड़ दिया है, टमाटर भी पीस, पिसा गया है मिक्सी में, और प्याज भी लगभग पक गया है, अच्छा से इसका, इसमें से खुशबू आने लगी है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले को ऐड करेंगे। तो इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और इसमें आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और एक चम्मच इसमें बेसन डालेंगे और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मेरा गला थोड़ा ख़राब हो गया है खांसी की वजह से, इसलिए मेरे आवाज़ पर ध्यान नहीं दीजिएगा। अब सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। और जो लहसुन, टमाटर और अदरक को पीस कर रखे थे वो इसमें अब डाल देंगे। और ये जो है, जो जिसका हम लोग लौकी का पानी निकाले थे वो इसमें थोड़ा सा डाल देंगे, ताकि ये जो मसाला है वो जले नहीं और लौकी के पानी को फेंकना नहीं है, इसी में यूज हो जाएगा, क्योंकि लौकी का पानी बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसलिए उसे फेंकेंगे नहीं। अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी को क्रश करके डाल देंगे। आधा चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे, आधा से भी कम डालेंगे, क्योंकि खड़ा मसाला गरम मसाला डाले हैं तो इसमें आधा से भी कम गरम मसाला डाल देंगे।
और ये मसाला भी अच्छी तरह से पक गया है। तो अब इसमें हम लोग पानी डाल देंगे। पहले इसमें लौकी का पानी डालेंगे और फिर इसमें सादा पानी डाल देंगे। जितना आपको ग्रेवी रखना है, मोटा ग्रेवी रखना है या पतला ग्रेवी रखना है, उस उस अनुसार इसमें पानी डालेंगे। वैसे मैंने यहाँ दो गिलास पानी डाला है। देखिए ग्रेवी का कलर भी कितना अच्छा आया है। और जब ये उबलने लगेगा तो गैस का फ्लेम पहले पानी डालते समय हाई कर देंगे, फिर लो करके इसे एक मिनट के लिए ढक देंगे। एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे। ये देखिए तेल सभी ऊपर आ गया है, तो ये भी ग्रेवी पक गया है। अब इसमें जो हम लोग कोफ्ता बना के रखे थे कद्दू का, वो इसमें डाल देंगे। एक एक करके कोफ्ता इसमें डालेंगे। और ये लौकी के कोफ्ते को आप टमाटर सॉस के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। और डालकर इसे हल्के हाथों से चला लेंगे। ग्रेवी भी ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा है। और इसे गैस का फ्लेम लो करके एक मिनट के लिए ढक देंगे। और एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे। ज़्यादा देर इसे कोफ्ता ग्रेवी में डालकर छोड़ना नहीं है, पकाना नहीं है। अब इसका ढक्कन हटाएँगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, तेल भी ऊपर आ गया है और ग्रेवी थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। और हमारा lauki ka kofta बनकर तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म आप चावल रोटी के साथ खाइए। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। गर्मा गर्म lauki ka kofta बनकर तैयार है। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही सॉफ्ट बनता है। ये देखिए मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ, कितना जल्दी फट से टूट गया चम्मच से। अब इसे गर्मा गर्म आप लोग सर्व कीजिए चावल रोटी के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये lauki ka kofta आपको कैसा लगा। तो।
इसे चावल के साथ एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए recipe के साथ।